Hello friends, welcome to my YouTube channel study and achieve. आज जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैंने पीछे बोर्ड लगा के रखा है और मेरे हाथ में मार्कर भी है। तो आज मैं आपको sentence के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ कि sentence क्या है, क्योंकि ये आपके हर लेवल में आता है, छोटे बच्चों में आता है, बड़ों में आता है, बस इसका लेवल थोड़ा सा डिफरेंस हो जाता है। जैसे कि हम जान रहे हैं sentence, तो बहुत लोगों से हम पूछेंगे कि sentence क्या है, तो वो एक प्रॉपर डेफिनेशन दे देंगे बुक से उठा के कि a group of word which make complete sense is called sentence. लेकिन क्या सिर्फ हमको डेफिनेशन जानना ज़रूरी है? डेफिनेशन के साथ साथ ही हमको बहुत सारी चीज़ों को जानना ज़रूरी होता है कि हम समझ सके कि क्या होता है। ऐसे अगर हम पूछें कि क्या ये जो sentence लिखा हुआ है, ये मानते हैं कि ये दोनों sentence है, हम मान रहे हैं, तो क्या ये sentence है? सही में sentence कहलाएगा? नहीं। तो आपसे लोग क्वेश्चन करेंगे क्यों नहीं कहला सकता? तो क्यों नहीं कहला सकता? इसलिए क्योंकि sentence का मतलब ही होता है जिसका एक प्रॉपर अर्थ निकले। शब्दों का ऐसा समूह, शब्द जितने भी वर्ड, ये हम सारे वर्ड हैं, इनका ऐसा ग्रुप, इनका ऐसा ग्रुप जिसका अर्थ निकल रहा हो वही sentence कहलाएंगे। जैसे कि आप नीचे वाला देख रहे हैं, Ravi is going to market, ये हमें समझ में आ रहा है कि रवि जो है, रवि नाम का एक लड़का है जो मार्केट जा रहा है, तो ये हमारा sentence कहलाएगा। ठीक है, अब इसमें आते हैं कि एक होता है kinds और parts, kinds of the sentence और parts ऑफ the sentence. इन दोनों में बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है। क्या कंफ्यूजन होता है कि ये kinds क्या है और parts क्या है। तो let me explain. ठीक है, आते हैं यहाँ पे parts और kinds, इन दोनों को हमको जानना है। तो parts से अभी छोड़ दीजिए, हमको sentence का parts ऑफ the sentence नहीं जानना है। हम पहले ये जानते हैं कि parts क्या होता है। अगर माने मैंने ये फिगर ड्रॉ ड्रॉ किया कि ये ह्यूमन है, ठीक है, ह्यूमन के ही कई सारे parts होते हैं, जैसे इसके ये आई हो गई, ये हैंड हो गए, ये लेग हो गए, ये इसके एक ही इंसान में हम उसके कई सारे parts निकाल लेते हैं। ठीक है, अब आते हैं kinds पे।
ये मान लीजिए तीन ह्यूमन हैं, ए, बी और सी। तो क्या ये तीनों ही एक जैसे हैं? तो कहेंगे कि नहीं। क्यों? क्योंकि हमारे ह्यूमन बीइंग्स में हर लोग अलग-अलग तरीके के होते हैं। हमारा ही जो फ्रेंड है या हमारी जो फ्रेंड है वो कोई ज़रूरी नहीं है कि हमारे जैसा ही होगा, हमसे अलग हो सकता है, उसका बिहेवियर चेंज हो सकता है, वो फिज़िकली चेंज हो सकता है, मेंटली चेंज हो सकता है, कई सारे तरीक़ों से चेंज हो सकता है। तो वो आएगा सारे kinds में। अभी तक तो हमने ये जाना कि ये parts और kinds, ठीक है, लेकिन sentence के parts, तो अब आपको समझ में आ रहा होगा कि जैसे मैंने लिखा था कि Ravi is going to market, मैंने ऐसा लिखा था। तो parts मतलब इसी में sentence के अंदर में ही कई सारे parts होंगे, ठीक है। और kinds मीन्स sentence के ही कई सारे प्रकार, किस किस तरह के sentence आते हैं, ठीक है। आपको इतना समझ में आ गया? ओके, थैंक यू फ्रेंड्स। इसका आगे का वीडियो जो है वो मैं आके सेकंड पार्ट में लेकर आऊँगी। आपको जो अगर वीडियो मेरा पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर करिएगा। Okay, thank you.